नमस्कार मैं हूँ जैनब और आप देख रहे हैं टुडेश स्टेट्मेंट लोग सब चुनाव में भाजपा की जीत के बाद पश्चिम बंगाल में त्रिनमुल कॉंग्रेस विधायकों एवं नेताओं का पाला बदलने का सिलसिला जारी है क्योंकि बुद्वार को त्रिनमुल विधायक, मनिरुल इसलाम, पूर्व विधायक, गददर हाजरे समित, मुहमत आसिफ इकबाल और निर्माई दास जैसे कुछ नेता भाजपा में शामिल हो गए हैं मंगलवार को भी त्रिनमुल के दो विधायक, माकपा के एक विधायक एवं त्रिनमुल के पचास से अधिक पार्षद भाजपा में शामिल हो गए थे भाजपा के केंदर कार्याले में प्रदेश प्रभारी एवं पार्टी महासचीव कैलाश विजेवर्गिये और भाजपा नेता मुकलरॉय की मौझूदगी में त्रिनमुल के इन नेताओं ने भाजपा की सदस्ता ले ली है इस पर केलाश विजेवर्गिये एवं मुकल रॉय ने समवधाताओं से कहा कि सभी को मालूम है कि बंगाल में जो हिंसा हुई है वहतरिनमूल कॉंग्रेस के लोगों द्वारा राज्य सरकार के समर्थन से की जा रही है साथ ही यह पूछे जाने पर कि मुखे मंतरी मम्ता बैनर जी ने प्रिधान मंतरी नरिंद्र मोदी के शपत ग्रहन समाहरों में शामिल होने से इनकार किया है तो विजेवर्गिये ने इस पर कहा कि वे नहीं आने का बहाना ढून रही थी और वे उनको मिल गया है पार्टी बदलने पर त्रिनमुल कॉंग्रेस ने तृत्व ने पार्टी के कुछ विधायकों के भाच्पा में शामिल होने को तवज्जो नहीं देते हुए बुद्वार को कहा है कि यदि कुछ अफसरवादी विधायक अपनी निश्टा छोडते हैं तो इससे कोई फरक न कॉंग्रेस के वरिष्ट नहीं था तापस राए ने कहा यदि एक या दो अफसरवादी विधायक भाच्पा में शामिल हो जाते हैं तो इस बात से कोई फरक नहीं पड़ता कुछ अफसरवादी हैं और इन में से कुछ को ऐसा करने के लिए धमकाया गया था अब किसने भाच्पा अपनी मर्जी से जॉइन करी है और किसने जबरदस्ती ये तो पार्टी बदलने वाले नेताओं को ही पता होगा लेकिन तपस राए का ये कहना कि तरनमुल कॉंग्रेस को इन सब से कोई फरक नहीं पड़ता तो शायद लगता है कि तपस समय की नजाक को नहीं समझ पा रहे हैं क्योंकि पार्टी को इतने नेताओं के कुट करने के बाद पार्टी की छवी तो खराब हो ही रही है